पट्रकार के कपड़े फाड़े अखिलेश के नेता फ़रा नाजमी की गंधी हरकत महला के साथ की बच्सलू के कब तक चुप रहेंगे अखिलेश यादव बीजेपी ने उतार दी सपाईयों की गर्मी समाजवादी पार्टी के ऑफिस में समाजवादी के गुंदों ने ये अलग जिया है नमस्कार अनिमिफ न्यूज देख रहे हैं पर मैं हूँ आपके साथ वागीशा पांडे साथ नमबर के दिन महारास के शिवाजी नगर मानखुर्द में जो कि समाजवादी पार्टी के विधायक अबू आजमी का शीतर है वहाँ पर एक महला पत्रकार हाला कि लोग महला पत्रकार कह रहे हैं अब पत्रकार है यह नहीं इस बात की पुस्ट्री अनिमिफ न्यूज नहीं करता लेकिन अकॉर्डिन टू ट्विटर यूजर महला पत्रकार जब शिवाजी नगर के रफीक नगर में गटर नाली की शिकायत लेकर अबू आजमी के ऑफिस समाजवादी पार्टी के ऑफिस पहुँची तो वहाँ पर उन्हें अबू आजमी की बेते फरान आजमी मिले यह महला का कहना है उनका कहना है कि जैसे ही में शि सलुकी की उनके साथ भी उसके बाद जब महला पत्रकार वापस लोटी तो सड़क पर वो बलकने लगी रोने लगी मदद मांगने लगी और कहा कि मैंने छोड़ूंगी नहीं अभी तक अखिलेश अदव का नहीं अभू आजमी का नहीं फरान आजमी का इस पर कोई बयान सा सोशल मीडिया पर यह वीडियो तेजी से वारल हो रहा है जिसमें अभू आजमी का नाम लेकर यह कहा जा रहा है कि अभू आजमी ने महला पत्रकार के कपड़े पार दिये अलाकि इस पर अभू आजमी को अखिलेश अदव को बयान देना चाहिए क्योंकि वह यह वही अख कि अभू आजमी के गुंडों ने इस महला पत्रकार के कपड़े पार दिये क्योंकि इन्होंने सडक पर कच्रा पर सवाल पूछा था ऐसे ही बहन बेटी का समान करते हैं सपा के टोपी वाले एक और दूसरे यूजर ने लिखा समाजवादी पार्टी के गुंडाई भारास्ट में भी पहुंच गई है समाजवादी पार्टी के अबु आजमी के गुंडों ने इस महला के कपड़े फार दिये साथी लोगों को बुरितरा से मारा पीठा क्योंकि इर्हुने सड़क पर कच्रा पर सवाल पूछ लिया था जहां सपा का जंडा वहीं है गुंडा पूरे सोशल मीडिया पर ये वीजियो तेजी सवाल हो रहा है महारास्ट विधान सभा चुनाव नस्दीक है लेकिन अबू आजमी ने इस पर अभी तक कोई बयान दें दिया है अखिले शादव भी कुछ नहीं बोले हैं ये वही समाजवादी पार्टी है जो कि हमेशा महलाओं के समान की बात करती है इनके मंचों पर यदि बात करें हम तो लोग सुबा चुनाव में समाजवादी प अखिले शादव चुप है उन्हें लेना चाहिए क्या कोई अखिले शादव लेंगे यह पहली पार नहीं है जब अबू आजमी पर इस तरह के सवाल उठे हो इसके पहले भी अबू आजमी पर पहला विरोधी बयान दिये जा चुके हैं आपको याद होगा अबू आजमी बयान दिया था महलाओं को लेकर उन्हें कहा था कि जो महलाएं शादी से पहले अवैद संबंद में रहती है उन्हें फासी की सजा होनी चाहिए इस पर उनकी बहु और बॉले वो ड्रेक्टरिस आईशा टाकिया ने सवाल खड़े किये थे उन्होंने कहा था कि मेरे फादर के लिए बिल्कुर भी समर्था नहीं देते हैं तो महला विरोधी तो उन्हें अपनों नहीं बता दिया तो आखिर क्यों अबु आजमी चुप है और अबु आजमी चुप है तो हो सकता है इसका नुक्सान उन्हें हो क्योंकि लगाता है सोशल मीडिया पर बीज़ों की लो अबु आजमी को भूगत ना पड़ सकता है क्योंकि अबु आजमी 2009 से विधायक है श्वाजी नगर मांखुर्द से ऐसे में अभी जो लोग है मांखुर्द श्वाजी नगर के वो अबु आजमी का विरोध तो करी रहे हैं तो कि जो लोकल मुद्द है वहाँ पर अपरात क पर क्या रखेंगे इस वीडियो में कमेंट करकर जब जरूर रखिए इस वीडियो को जादा स्यादा है शेयर कीजिए लाइक कीजिए और आनमेफ नीज को सब्सक्राइब कीजिए थाने भाएब समाजवादी पार्टी के ओफिस में समाजवादी के गुंदों ने ये हलत किया है